नमस्कार साथियों, एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। साथियों, मुख्यमंत्री राजस्थान मुख्यमंत्री दिव्यांग स्कूटी योजना 2023 के अंतर्गत आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि स्कूटी के फॉर्म में जो फॉर्म भरवाएंगे, अर्थात स्कूटी जो आवंटित होगी दिव्यांगजनों को, उनमें जो है कौन-कौन से जो दिव्यांग है वो फॉर्म भर सकते हैं। अर्थात कहने का मतलब है कि हाथ, आँख, कान वाले जो दिव्यांग हैं भाई बहन है वो भी फॉर्म भर सकते हैं या नहीं। अगर फॉर्म भी भरेंगे तो क्या उन्हें स्कूटी मिलेगी या नहीं। अर्थात कुल मिलाकर हम दिव्यांग श्रेणी से रिलेटेड हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो आइए साथियों, हम बात करते हैं कि कौन-कौन सी दिव्यांग कैटेगरी जो है दिव्यांग स्कूटी योजना 2023 के अंतर्गत फॉर्म डाल सकते हैं। क्या होता है साथियों कि देखिए स्कूटी जो देख रहे हैं आप, है ना, मुख्यमंत्री दिव्यांग स्कूटी योजना नाम से ही पता चल रहा है भाई, ये तो पीएच हैंडीकैप्ड जो पर्सन होते हैं उनके लिए ही है, है ना। इसके जो है ते एक्स्ट्रा व्हील्स और अटैचमेंट के साथ स्कूटी दी जाती है। अर्थात देते किसी को है जो हैंडीकैप्ड होते हैं, है ना, उनको देते, देते हैं। जो मतलब चलने फिरने में जिनको चलन निःशक्तता वाली दिव्यांगता होती है उनको देते हैं। अब किसी को कानों से प्रॉब्लम है, अर्थात एच आई से प्रॉब्लम है, एच आई हेयरिंग इम्पार्टमेंट श्रवण बाधिता से दिव्यांगता है। अब किसको सुनाई नहीं दे रहा, वो स्कूटी का फॉर्म भरा तो उसको स्कूटी कैसे दी जाएगी भाई। सुनने में प्रॉब्लम है उसको और उसको आप स्कूटी जो है दिव्यांगता वाली जिनको प्रॉब्लम है वो पकड़ा रहे तो कैसे क्या होगा उनके लिए। तो जो कानों की जो मशीन होते हैं, क्या बोलते हैं मुझे पता नहीं है ना, उनको तो वो उपलब्ध करवाई जाती है। अब कोई B L L V category से है, है ना, जिनको दिखाई नहीं देता, अब उनको स्कूटी ला कर देंगे, है ना, तो मतलब वो एक कंफर्टेबल अनकंफर्टेबल की स्थिति फील होती है। हालांकि वो स्कूटी का फॉर्म भर देंगे, लेकिन तो उनके लिए अलग-अलग जो है उपकरण बनाए जाते हैं। कुल मिलाकर जो स्कूटी में अगर हम बात करें, नियमानुसार अगर हम बात करें, है ना, जो स्कूटी देगी सरकार वो केवल दो कैटेगरी इसमें, मतलब जो खास करके एल डी कैटेगरी वाले इसमें फॉर्म भर सकते हैं, है ना, केवल और केवल एल डी कैटेगरी वाले, ना कि बी एल एल वी वाले, ना एच आई वी वाले भर देंगे, उनका फॉर्म मतलब आपकी बात जो है रिजेक्ट हो जाएगा। लेकिन फॉर्म भर सकते हैं आपके अगर आत्मसंतुष्टि एल डी कैटेगरी में जो चलन निश्चितता वाले हैं, हाथों से है, पैरों से है, हाथ वाले भी फॉर्म भर सकते हैं, बिल्कुल कोई जाहिर सी बात है। लेकिन मेंटली जो रिगार्डिंग जो डिस्टर्ब होते हैं वो फॉर्म नहीं भर सकते हैं, क्योंकि जब फॉर्म भरेंगे तो उनको रिजेक्ट कर देंगे फॉर्म की, ये तो मल्टीपल डिसेबिलिटी में आती है, तो फिर वो स्कूटी को जो है कैसे कंफर्टेबल करेगा, उसको कैसे जो है संभालेगा, इसके कारण से स्कूटी उनको जो है रिजेक्ट कर देंगे। कुल मिलाकर नियमानुसार इस फॉर्म में जो फॉर्म डालेंगे वो एल डी कैटेगरी डालेंगे, हाथ वाले हो जाए पैर वाले दोनों डाल सकते हैं। आंखों से रिलेटेड डाल तो सकेंगे, आप सभी फॉर्म डालिएगा, कोई बात ही नहीं है, और अगर मिल जाए तो अच्छी बात है, है ना। लेकिन उनका फॉर्म जो है रिजेक्ट कर देते हैं, क्योंकि एल डी कैटेगरी वाले को जो स्कूटी दी जाती है, चाहे हाथ वाले हो, ओ एल बी एल दोनों पैरों से, बोथ लेग, एक लेग, एक भुजा, दोनों भुजा, सारे तो डाल सकते हैं। लेकिन मल्टीपल डिसेबल वाले, डिसेबिलिटी, एच आई वाले, बी एल एल वी वाले, इस टाइप के भाई जो है फॉर्म भी डालेंगे तो फॉर्म रिजेक्ट वो आगे से समाज कल्याण विभाग वाले कर देंगे। नियम के अनुसार मैंने ये बात बता दी, लेकिन फिर भी आप फॉर्म डालना चाहें नहीं, हमें हमारे साथी है उनको मिली है, कैसे नहीं मिलेगी, हम तो डालेंगे, बहुत अच्छी बात है यदि आपको मिल जाती है तो, है ना। तो नियम अनुसार मैंने जो बता दी कि एल डी कैटेगरी वाली फॉर्म इसे नियम अनुसार भर सकते हैं, है ना। फिर भी अब की बार जो है कई दिव्यांग श्रेणियों भाइयों को जो है स्कूटी दी जाएगी, आप निश्चित रहिए, है ना। तो इस वीडियो में हमने जाना यही, तो मिलते हैं अगले वीडियो में साथियों।